दोस्तों नमस्कार आप देखने हैं दवी एनवाई नियूज मैं विवेकन नंजादव होली कपर्व सामने है और दूसरे परदेश से सराब माफिया सराब लाकर बेचने के जुगार में लगे हुए हैं इसी करम में कटिहार में एक अनूठा तरीका देखने को मिला कि सराब के खेप को ढोने के लिए दूद के कंटेनर में डाल कर कोड़िया टोली ले जाने के करम में कटिहार नगर पुलिश ने दो दूद विक्रिता को गिरफदार किया जिस दूद विक्रिता के कंटेनर में सराब की बोतलें और पोच बगड़ और देशी सराब बगड़ मिली बड़ारी से लेकर कटिहार सहर के कोड़िया टोली में पहुंचाने के लिए 500 रुपईया प्रती दिन एक खेप की मिलती थी और दोनों दूद विक्रिता ने स्विकार किया कि 15-17 दिन से यह काम हो कर रहे थे चुकि लोब हो गया होली का पड़ब है इसलिए वो दूद के वज़ा सराब ही कंटेनर में डालकर मोटर साइकल से ढोने लगे पुलिस को संदेव है पुलिस ने पकड़ लिया तो यह एक नया और अजूबा तरीका अपनाया सराब बिक्रिताओं ने और सराब ढोने वालों ने कि दूद के कंटेनर से सराब का खेप ले जाकर पहुचाना कटिहार नगर पुलिस ने गिरफदार किया और उत्पात विभाग द्वारा भी जगा जगा छापा मारी कर सराब के खेप के पकड़े जाने की सूचना है उत्पात विभाग के द्वारा कई अस्थानों पर सराब पकड़ी जाती है रेलवे लाइन के आसपास रेलवे से ढोने का काम दो पहिया चार पहिया गाडियों से ढोने का काम तरह तरह के उपाए सराब बिक्रेता लगाते रहते हैं और ढोते रहते हैं और पकड़े भी जाते हैं लेकिन इन सरी बातों में एक बात तो तै है कि जिस प्रकार सराब बंदी है उस परकार सराब बंदी का कोई लक्षन नहीं दिखाई पड़ता खूले आम सराब अधिक दामों में बिक रही है और सामने होली पर्ब होने के कारण सराब मापिया सराब बिक रहता जी जान लगा चुके हैं चुकि सौ का समान पान सो में बेचकर गारी कामाई करी जाएगी इस होली के अबसर पर पुलिस वाले एकसाइज भी भाग सहित आम लोगों के भी पौबारा हो जाएंगे कामाई बढ़ जाएगी इसलिए सराब भी क्रेता भी लगे हुएं सराब ढहने में अलग अलग तरीके से अब परसासन भी लगी हुई है लेकिन सराब बंदी बोल के कुछ नहीं है सराब हर जगा उपलबध है नया नया तरीका अपनाया जा रहा है अब तो दूद के कंटेनर से भी ढहने की बात निकल कर सामने आ गई तो दोस्तों मने बडियो अच्छा लगए तो लाइक करें, सिर करें, कमेट करें, सब्सक्राब करें मुरे चैनल को धन्यवाद